हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन का doormat. और देखिए, इसे बनाने के लिए मैंने पुरानी मच्छरदानी ली हुई है, हमारे पास ये पड़ी हुई थी, इसको हमने कट कर लिया। ये देखिए, यहाँ से करीब पाँच इंच चौड़ाई होगी इसकी और लंबाई आपकी जितनी हो वो आप ले लें। उसके बाद तीन पट्टियां लेके इस तरह से आपको चोटी बनानी है। हमने इसकी ये चोटी बना ली है ऐसे। ये देखिए, इस तरह से आपको बिल्कुल चोटी की तरह इसको बनाते जाना है। ऐसे देखिए, ऐसे ही हमने ये बनाई हुई है। इसमें वेस्ट जो मच्छरदानी घर में पड़ी रहती है इधर उधर, उसका भी यूज हो जाएगा। देखिए इस तरह से। और इधर हमने देखिए, ये देखिए, यहाँ पे हमने ये टाँका लगा दिया था ताकि इधर उधर ना खिसके। अब इधर भी जिधर आप एंड करेंगे इसका, उस साइड में भी ऐसे इसको थोड़ा सा टाँक देंगे। तो देखिए, अब हम यहाँ से इसकी ऐसे सिलाई करेंगे। आप चाहें तो इसको ओवल शेप भी दे सकते हैं और या फिर राउंड शेप में सिल सकते हैं। देखिए इस तरह से ऐसे सिलते जाना है। ये हम बूल ले रहे हैं सिलाई के लिए। तो देखिए, इसको राउंड राउंड करते हुए हम इसकी सिलाई करते जाएंगे ऐसे। देखिए, ये देखिए, जब थोड़ा बड़ा हो जाए तो आप इस तरह से इसको रख लें। उसके बाद आप इसको ऐसे मिलाते हुए सिलते जाइए। ये आप सिर्फ एक घंटे में बना सकते हैं, बहुत जल्दी ये बन के कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से ये देखते जाना है, इसमें दोनों इसको ज्वाइंट करते जाना है। और ये देखिए, सिलवट नहीं आनी चाहिए इसमें। ऐसे देखिए, अगर आपके पास कलरफुल मच्छरदानी है तो आप उससे भी बना सकते हैं, या फिर आपके पास किसी और कलर की है या प्रिंटेड है उससे भी बना सकते हैं। और ये चोटी आपको इतनी बड़ी बनानी है जितना बड़ा ये doormat बनाना है आपको। ये हम सिर्फ आपको इसका मीडियम साइज बना के दिखाएंगे। आप फुल साइज का बनाना चाहते हैं तो चोटी को बड़ा बना लीजिए, तो ये आपका ये फुल साइज बन के कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए ऐसे से, और ये बिल्कुल सॉफ्ट बन के कंप्लीट होगा। थिकनेस भी इसकी काफ़ी अच्छी होगी। और देखिए इस तरह से आप सिलेंगे मिलाते हुए इसको, तो उल्टे तरफ भी ये पता नहीं चलेगा। और धागा आप मैचिंग का लगा सकते हैं जिस कलर से आपने ये बनाया है, मच्छरदानी जिस कलर की आपकी है। ये देखिए अब बड़ा होता जाएगा वैसे ही इजी होता जाएगा सिलना इसको। ऐसे।
ये देखिए, ये देखिए इस तरह से हमने इसको राउंड में सिल लिया। और देखिए एंड जो है वो उसका इस तरह से आप यहाँ पे करके इसको ऐसे करके फोल्ड कर देंगे, ऐसे ऊपर के जिधर को आपको उल्टा रखना है उस साइड में। तो देखिए यहाँ से हमने फोल्ड कर दिया और इसको हल्का सा हम इस तरह से करते हुए ऐसे इसको यहाँ से हम फोल्ड करते हुए दबाएंगे ताकि यहाँ पे उल्टे तरफ ये खुले नहीं जो चोटी बनाई है। और एक बार ऐसे इधर से ऐसे करते हुए इस साइड से वापस इसको अच्छे से मिलाते हुए टाँक देंगे। और ये आप बहुत जल्दी बना के कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पे अच्छे से हम टाँकेंगे, ये देखिए। और देखिए इस तरह से ये बनके कंप्लीट हो गया। और देखिए ये मशीन वॉशेबल है, मशीन में भी वॉश हो जाएगा और बिल्कुल ही आसान तरीके से ये बनके कंप्लीट हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.